नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे देवशयनी एकादशी कब मनाई जाएगी। जाने सही तिथि, शुभ मुहूर्त और महत्व के बारे में बताने जा रही हूँ। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। देवशयनी एकादशी 2024 साल की 24 एकादशियों में देवशयनी एकादशी भी अत्यंत महत्वपूर्ण मानी जाती है। देवशयनी एकादशी का व्रत आषाढ़ माह में शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को रखा जाता है। इस दिन का क्या महत्व है, जानिए विस्तार से। देवशयनी एकादशी व्रत 2024 हर साल आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को देवशयनी एकादशी का व्रत रखा जाता है। धार्मिक शास्त्रों में एकादशी व्रत का विशेष महत्व बताया गया है। कहते हैं कि जो व्यक्ति एकादशी का व्रत रखता है उसे श्री हरि विष्णु की कृपा प्राप्त होती है और जीवन से भी सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। देवशयनी एकादशी अत्यंत महत्वपूर्ण मानी जाती है क्योंकि इसी दिन से चातुर्मास का आरंभ होता है। तो चलिए जानते हैं देवशयनी एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा और इस दिन का क्या धार्मिक महत्व है। देवशयनी एकादशी 2024 तिथि और शुभ मुहूर्त और पारण का समय। आषाढ़ माह की शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि का आरंभ 16 जुलाई 2024 को शाम आठ बजकर तैंतीस मिनट से शुरू होगी। आषाढ़ माह की शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि की समाप्ति 17 जुलाई 2024 को शाम नौ बजकर दो मिनट तक रहेगी। देवशयनी एकादशी व्रत 2024 तिथि 17 जुलाई 2024 को देवशयनी एकादशी का व्रत किया जाएगा। देवशयनी एकादशी व्रत 2024 पारण का समय 18 जुलाई को सुबह पाँच बजकर पैंतीस मिनट से सुबह आठ बजकर बीस मिनट तक रहेगा। देवशयनी एकादशी का महत्व। देवशयनी एकादशी से भगवान विष्णु का शयनकाल प्रारंभ हो जाता है, इसीलिए इसे देवशयनी एकादशी कहते हैं। देवशयनी एकादशी के 4 माह के बाद भगवान विष्णु देवउठनी एकादशी के दिन जागते हैं। जब तक विष्णु जी का शयनकाल होता है उस समय को चातुर्मास कहा जाता है। चातुर्मास के दौरान कोई भी मांगलिक कार्यक्रम और शादी विवाह करना वर्जित माना जाता है। कहते हैं कि जब तक विष्णु जी शयनकाल में रहते हैं तब तक संसार का संचालन शिव जी करते हैं। हिंदू धर्म में एकादशी का विशेष महत्व माना जाता है। इस व्रत को रखने से सुख, समृद्धि और उन्नति की प्राप्ति होती है। एकादशी के दिन जगत के पालनहार भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने का विधान है। हर माह में 2 एकादशी पड़ती हैं। आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को देवशयनी एकादशी कहा जाता है। सभी एकादशी में देवशयनी एकादशी का सबसे अलग माना जाता है। इस दिन व्रत रखकर भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार देवशयनी एकादशी के दिन से भगवान विष्णु निद्रा में चले जाते हैं, जिसे चातुर्मास कहा जाता है।
ऐसे में देवशयनी एकादशी से ही चातुर्मास की शुरुआत हो जाती है। चातुर्मास के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता है, क्योंकि चातुर्मास में सभी देवता सो जाते हैं। चातुर्मास में मुंडन, शादी, सगाई, गृह प्रवेश, नामकरण आदि जैसे मांगलिक कार्य करना पूरी तरह वर्जित बताया गया है। देवशयनी एकादशी का अर्थ है वह एकादशी जिस दिन देव शयन करते हैं। आइए जानते हैं कि देवशयनी एकादशी कब है और चातुर्मास कब से शुरू हो रहा है। देवशयनी एकादशी से चातुर्मास प्रारंभ। चातुर्मास की शुरुआत देवशयनी एकादशी के दिन से होती है। चातुर्मास आषाढ़ माह के शुक्ल एकादशी तिथि से शुरू होकर कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तक चलता है। कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को चातुर्मास का समाप्त हो जाता है। जिस दिन चातुर्मास समाप्त होता है उस दिन देवउठनी एकादशी होती है। चातुर्मास में आषाढ़, सावन, भाद्रपद, आश्विन और कार्तिक मास में आते हैं। ऐसे में चातुर्मास तिथियों से तिथियों की गणना करने पर चार महीने का होता है। देव कब सोएंगे 2024। चातुर्मास के शुरू होते ही भगवान विष्णु योग निद्रा में चले जाते हैं और वे सृष्टि के संचालन का सभी काम भगवान शिव को सौंप देते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस दिन से चार माह के लिए देव शयन करने चले जाते हैं। चातुर्मास में शुभ कार्य क्यों नहीं होते? धार्मिक मान्यता के मुताबिक किसी भी मांगलिक कार्य को करने के लिए भगवान विष्णु का जागना जरूरी माना जाता है। देव जब जागृत अवस्था में रहते हैं तो उस समय किए गए पूजा पाठ या मांगलिक कार्य का पूरा फल प्राप्त होता है। वहीं जब देव सो रहे होंगे और उस दौरान आप कोई मांगलिक कार्य करेंगे तो उसका पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता है। यही वजह से चातुर्मास के दिनों में विवाह, मुंडन, सगाई, उपनयन संस्कार, गृह प्रवेश आदि नहीं किया जाता है। तो इस प्रकार हमारे देवशयनी एकादशी के बारे में संपूर्ण जानकारी समाप्त हुई। दोस्तों, कमेंट करके बताओ कि आपको यह जानकारी कैसी लगी। दोस्तों, इस वीडियो को अपने फैमिली ग्रुप में शेयर कर दे, जिससे वह भी देवशयनी एकादशी के बारे में जान सके। धन्यवाद।